धन्यवाद। आप सभी को ओणम पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। संजय जी, आपका नमन और धन्यवाद। आज आपका जन्मदिन भी है, आपको भी बहुत बहुत जन्मदिन की मुबारकबाद। मेरे बगल में मेरे बड़े भाई आदरणीय शास्त्री जी हैं। आज का एक बहुत महत्वपूर्ण विषय प्रेस कॉन्फ्रेंस के रूप में हम देश के सामने रख रहे हैं। ये जो कहानी है वैसे तो पुरानी है और बच्चा बच्चा हिंदुस्तान का जानता है कि जहां करप्शन है, जहां भ्रष्टाचार है, वहां Congress का नाम तो आता ही है। मगर हमने भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में, हमारे पार्टी ने भी ये प्रतिज्ञा किया था कि भविष्य में जो भी राजीव गांधी फाउंडेशन को लेकर खुलासे होंगे और पब्लिक डोमेन में जो विषय आएंगे, उन विषयों को आपके समक्ष हम लाएंगे। आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में पैसा, फाउंडेशन और परिवार की कहानी है कि किस प्रकार पीएमएलए का जो पैसा, पीएमएलए जो prevention of money laundering act 2002 का है, कुछ लोगों के ऊपर उसके खिलाफ जो इन्वेस्टिगेशन चल रहा था, उनका पैसा किस प्रकार वाड्रा गांधी परिवार के पास पहुंचा है। ये कहानी काला धन और संरक्षण के विषय में है। मैं एक एक करके तथ्यपूर्वक विषय आपके सामने रखूंगा। आप जानते हैं राजीव गांधी फाउंडेशन ने और पहले भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और ट्विटर के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी के यशस्वी राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय जगत प्रकाश नड्डा जी ने राजीव गांधी फाउंडेशन का खुलासा किया था। कहां कहां से किस प्रकार गैर कानूनी तरीके से इस फाउंडेशन में पैसा आया था, इस विषय में बताया गया था। अब एक बात स्पष्ट होता है कि ये जो डोनेशन हुए थे ये कोई संयोग नहीं था, ये कोई कोइंसिडेंस नहीं था, यह एक कॉन्स्पिरेसी थी, यह एक साजिश थी। पहला खुलासा मेहुल चोकसी का। आपको पता है मेहुल चोकसी ने डोनेट किया था। मेहुल चोकसी जो आज एक भगोड़ा है, जो हिंदुस्तान से बाहर भागा हुआ है और एक स्कैम में उसका नाम भी आया हुआ है। किस प्रकार मेहुल चोकसी ने आरजीएफ को पैसा दिया था, राजीव गांधी फाउंडेशन को, यह खुलासा नड्डा साहब ने किया था। आज उसके डिटेल्स इंक्लूडिंग चेक नंबर्स हम आपके सामने और हिंदुस्तान के सामने रखने वाले हैं। Mehul Choksi Punjab national bank fraud case में इन्वॉल्व्ड है, केस चल रहा है। राजीव गांधी फाउंडेशन को कई लाख रुपए मेहुल चोकसी के इस फाउंडेशन से मिला है। मेहुल चोकसी के नाम पे एक कंपनी है, जिस कंपनी का नाम है गीतांजलि ग्रुप।
ये गीतांजलि इंफ्राटेक प्राइवेट लिमिटेड, इसके अंतर्गत एक और कंपनी आती है, उसका नाम है मेसर्स नवीराज एस्टेट्स। यह एक पेपर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, यह पेपर बनाती है। और ये जो नवीराज एस्टेट है, इन्होंने 29 अगस्त 2014 को राजीव गांधी फाउंडेशन को चेक नंबर 676400 के माध्यम से 10 लाख रुपए डोनेट किए हैं। ये कोई भी वेरीफाई कर सकता है, चेक नंबर भी मैंने आपको बताया है। दरअसल ये जो नवीराज एस्टेट्स है, जो गीतांजलि ग्रुप के अंतर्गत आता है, ये नवीराज एस्टेट किसका है? ये रोहन चोकसी का है। रोहन चोकसी कौन है? निन्यानवे दशमलव नौ नौ प्रतिशत शेयर होल्डिंग रोहन चोकसी का है और ये रोहन चोकसी मेहुल चोकसी का पुत्र है और इसमें मेहुल चोकसी भी डायरेक्टर है नवीराज एस्टेट्स में। और ये नवीराज एस्टेट आपको जान के बड़ा आश्चर्य होगा कि 2011-12 और 2013-14 ये जो दो वर्षों के फाइनेंशियल ईयर्स है, इसमें इन्होंने अपने अकाउंट में नो बिजनेस एक्टिविटी दिखाया है। अर्थात इस पेपर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की कोई बिजनेस एक्टिविटी थी नहीं। उसके बावजूद अब जो मैं आपको बताने वाला हूं यह बहुत चौंकाने वाला है। किस प्रकार से इस नवीराज एस्टेट प्राइवेट लिमिटेड, जो कि चोकसी के बेटे का है, रोहन चोकसी का है, मेहुल चोकसी जिसमें डायरेक्टर है, उसमें एक चंक में रुपीस 47.78 करोड़, 47.78 करोड़ रुपए जाता है और दूसरे चंक में रुपीस 24.45 लाख करोड़ों में रुपए इस पेपर कंपनी के पास जाता है। कौन भेजता है? गीतांजलि इंफ्राटेक प्राइवेट लिमिटेड। ये जो कंपनी मेहुल चोकसी की है और जिसने पंजाब नेशनल बैंक स्कैम में पैसा बनाया है, उस पैसे को, ये जो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं प्रोसीड्स ऑफ क्राइम, इस प्रोसीड्स ऑफ क्राइम को ये पेपर कंपनी नवीराज एस्टेट में भेजते हैं और नवीराज कंपनी जो है वो डोनेट करती है राजीव गांधी फाउंडेशन को। तो this donation was not just a संयोग, यह कोई संयोग नहीं था। इस डोनेशन के पीछे कितना सोचा समझा साजिश था, यह आप देखिए। The proceeds of crime, crime का जो उपज है वह पैसा डायरेक्टली वाड्रा गांधी परिवार के एक निजी फाउंडेशन में जाता है। यह नंबर वन खुलासा है। और इसमें मैं आपको कंक्लूड करूं कि स्पेशल कोर्ट जो पीएमएलए का बैठा है, जो इस पूरे मसले को देख रहा है, उसमें उन्होंने स्पष्टतः प्रोसिक्यूशन की कंप्लेंट किए हैं इन दोनों कंपनी नवीराज और गीतांजलि के ऊपर, और वो केसेस चल रहे हैं पीएमएलए के अंतर्गत। ये नंबर एक खुलासा है। नंबर दो, तो mehul choksi का तो पूरा वाड्रा परिवार के साथ खुलासा हो गया। अब दूसरा व्यक्ति जिसका फ्रॉड वाड्रा गांधी परिवार के साथ जुड़ा हुआ है, उसका नाम है राणा कपूर। आप जानते हैं राणा कपूर कौन है? यस बैंक को हेड करने वाला वो व्यक्ति जो आज सलाखों के पीछे, और यस बैंक स्कैम कितना बड़ा स्कैम है, कितने करोड़ों का है, वो आपसे छुपा नहीं है। आप ही लोगों ने उसे एक्सपोज भी किया था। और आपको याद है कि किस प्रकार ये ऑलरेडी हो चुका है, जो आप मीडिया ने दिखाया है कि लगभग दो करोड़ की एक पेंटिंग किस प्रकार गांधी परिवार से, प्रियंका वाड्रा से राणा कपूर ने खरीदा था ताकि एक परिवार के साथ संबंध अच्छा बना रह सके। और यह जो खरीद बिक्री हुई थी ये 2010-2012 के बीच में हुई थी। उस पर डिबेट भी हुआ है, उस पर आप सबने खुलासा भी किया है। जो नया खुलासा हम राणा कपूर और गांधी वाड्रा परिवार को लेकर राजीव गांधी फाउंडेशन के लिए आज कर रहे हैं, वो मैं आपके सामने रख रहा हूं। 14 सितंबर 2016 ये वो महत्वपूर्ण दिन है जिस दिन राणा कपूर ने नौ लाख पैंतालीस हजार, nine lakh forty five thousand rupees का यस बैंक से एक फंड डोनेट किया राजीव गांधी फाउंडेशन को। RGF received a lump sum amount of nine lakh forty five thousand rupees from Yes Bank. That was the money. Let me repeat. This is not the money of Rana Kapoor. This is the money which was diverted from Yes Bank's account to Rajiv Gandhi Foundation. ये कोई निजी रकम नहीं था किसी व्यक्ति का, यह यस बैंक से, आप जानते हैं यस बैंक का ये जो पूरा स्कैम हुआ है, इसमें मुख्य एक शब्द है, वो है डाइवर्शन। यस बैंक के पैसा को डाइवर्ट करना और उस डाइवर्टेड फंड से किक बैक लेना, ये दो शब्द बड़े महत्वपूर्ण हैं, डाइवर्शन और किक बैक। ये पूरा जो सागा आज हम रिवील कर रहे हैं, रिवील कर रहे हैं, ये पूरी कहानी डाइवर्शन और किक बैक का है। तो लगभग 10 लाख रुपए यस बैंक से डाइवर्ट होता है राजीव गांधी फाउंडेशन का। और आपको पूरी तरह से पता है कि 3,557 करोड़ रुपए का ये पूरा लेन देन, ये जो यस बैंक का स्कैम हुआ है, इसमें किकबैक्स इतने बड़े अमाउंट का है। और इसमें से लगभग जो खुशी की बात है कि 2330 करोड़ इसको हमारे पीएमएलए के विभाग ने अटैच कर दिया है। मगर question is, why was this money from Yes Bank? ये यस बैंक का पैसा आखिरकार राजीव गांधी फाउंडेशन में डाइवर्ट कैसे हुआ? ये कोई राणा कपूर ने अपना पैसा नहीं दिया, यस बैंक का पैसा आपका मेरे पैसे को डाइवर्ट किया मां बेटे के फाउंडेशन में। अब तीसरा व्यक्ति, दो व्यक्ति हो गए हैं जो, जो भगोड़े भी हैं, आज सलाखे के पीछे भी हैं और जिन्होंने घपला किया है। तीसरा व्यक्ति का नाम है जिग्नेश शाह। आप जानते हैं जिग्नेश शाह क्यों, वाई ही इज इनफेमस, किस भ्रष्टाचार के कारण जिग्नेश शाह जाना जाता है? NSEL scam, national spot exchange limited scam, जो 2013 में हम सबके सामने आया और इसमें संग्रहित था फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज इंडिया लिमिटेड, जो जिग्नेश शाह की कंपनी है। मैं स्कैम के डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, वो स्कैम के खुलासे के विषय में आप सब जानते हैं, आप सबने इस पे स्टोरी किया है, पब्लिक डोमेन में है। मगर आज जो खुलासा राजीव गांधी फाउंडेशन, rahul गांधी, Sonia Gandhi और ये वाड्रा परिवार को लेकर है, उसका खुलासा करता हूं। आप जानते हैं कि इसमें पीएमएलए का केस चल रहा है एनएसईएल स्कैम पे। आपको जान के आश्चर्य होगा कि FTIL, financial technologies India limited, जिस पे पीएमएलए का केस चल रहा है, उसने 50 लाख रुपए का डोनेशन आरजीएफ को 27 अक्टूबर 2011 को किया। 27th of October 2011, RGF received the lump sum amount of, a huge amount of 50 lakh rupees from already a company which is under investigation, that is Financial Technologies India Limited. और जिग्नेश शाह और ये जो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज इंडिया लिमिटेड है, इनका प्रोसीड्स ऑफ क्राइम कितना है लगभग आज जो कैलकुलेट हुआ है, आपको जान के आश्चर्य होगा, 5600 करोड़ रुपीस का प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है। और उसमें से ये एनएसईएल स्कैम का, उसमें से एक बड़ा अमाउंट इन्होंने प्रोसीड्स ऑफ क्राइम से निकाल करके कॉन्डुइट के माध्यम से राजीव गांधी फाउंडेशन को दिया है। और एफटीआईएल जिसका मैंने जिक्र किया, उन्होंने लगभग 1254 करोड़ रुपीस ये प्रोसीड्स ऑफ क्राइम के रूप में लिया है। तो आप सोचिए, यहां आपको लग रहा होगा ये हो क्या रहा है, करोड़ों करोड़ रुपए एक कंपनी से दूसरी कंपनी की तरफ आते हैं, एक शेल कंपनी को, उस शेल कंपनी से वो राजीव गांधी फाउंडेशन की तरफ जाते हैं। तो ये जो पूरा रूट है, we are giving you as to how the proceeds of crime proceeded from the area of their origin to ultimately जहां करप्शन जाके अंत होता है, जहां से शुरू होता है जहां अंत होता है, वो एक ही जगह है, वो है गांधी परिवार का निवास स्थान 10 जनपथ। तो ये पूरा रूट आपको दे रहे हैं। तो तीन लोगों के आज खुलासे हो चुके हैं। अब चौथा व्यक्ति है जाकिर नाइक। जाकिर नाइक के विषय में तो हमने कहा कि उन्होंने डोनेशन दिया, मगर आज एक बहुत इंटरेस्टिंग खुलासा जाकिर नाइक को लेकर यहां होने वाला है। चेक नंबर, अकाउंट नंबर भी आपको देंगे और इसमें एक बड़ा पेंच नजर आएगा। जाकिर नाइक के फाउंडेशन का नाम है इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन, आईआरएफ। ये इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन जो आईआरएफ है, ये पीएमएलए के अंतर्गत इसके ऊपर जांच चल रही है, ये सब आप जानते हैं। इसने 8 जुलाई 2011 को इस आईआरएफ ने 50 लाख रुपए आरजीएफ को डोनेट किए, यह भी आप जानते हैं। अब मैं बता रहा हूं महत्वपूर्ण विषय क्या है। ये डीसीबी बैंक के अकाउंट नंबर Zero zero one two zero two zero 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 one two six से हुआ ये डोनेशन। और ये जो अकाउंट नंबर, जिस अकाउंट नंबर से डोनेशन हुआ है डीसीबी बैंक का, ये अकाउंट नंबर सीज्ड है, क्योंकि ये प्रोसीड्स ऑफ क्राइम के अंतर्गत इस अकाउंट नंबर को सीज किया, इस अकाउंट को सीज किया गया है पीएमएलए के अंतर्गत। और आपको याद होगा जब इस विषय को बीजेपी ने उठाया, मीडिया ने इसको दिखाया, तो Congress ने कहा चलो हम भी वापस कर देंगे। तो इन्होंने 2016 में एक डोनेशन जाकिर नाईक के फाउंडेशन, Congress पार्टी ने 12/7/2016 को राजीव गांधी फाउंडेशन से आईआरएफ को एक डोनेशन दिया, और वो डोनेशन उस अकाउंट में नहीं गया जिस अकाउंट का मैंने अभी जिक्र किया, जिसका नंबर भी पढ़ा, जिसके ऊपर केस चल रहा है। एक और अकाउंट में चला गया जिसका नंबर है डीसीबी बैंक के ही दूसरे अकाउंट में गया zero zero one two zero two zero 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 nine seven six. तो आप सोचिए जरा, जिस अकाउंट से पैसा आता है वो अकाउंट इन्वेस्टिगेशन के अंतर्गत में है, और जब ये धरे जाते हैं, पकड़े जाते हैं, तो म-, पैसा भेजते हैं दूसरे अकाउंट में। उस अकाउंट में क्यों नहीं भेजते हैं? क्योंकि रंगे हाथ पकड़े गए हैं कि इस अकाउंट में पीएमएलए का पैसा है, इस अकाउंट में नहीं भेजना है, दूसरे अकाउंट में भेजना है। चोरी और खुलेआम चोरी, सॉरी चोरी नहीं, डकैती, डकैती और खुलेआम डकैती, ये जो परिवार ने किया है, वाड्रा गांधी परिवार ने, ये पूरा हिंदुस्तान देख रहा है। और आज हमने पूरे तथ्यों के साथ विषय को सामने रखा है। और जाकिर नाईक के इस कंपनी के बारे में दो तीन और खुलासे कर दूं। एक तो इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन है जो इन्वेस्टिगेशन के अंतर्गत है, दूसरा है Messrs Harmony Media Private Limited. ये Messrs Harmony Media Private Limited के अंतर्गत 49.20 प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है, इतना करोड़, 49.20, लगभग 50 करोड़ रुपए प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है 2012-2016 के अंतर्गत जो इन्वेस्टिगेशन हो रहा है। और आईआरएफ का जो इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन है उसका 64.86 करोड़ रुपीस और 75 करोड़ रुपीस, ये दोनों स्टैंड्स है 2003-4 और 2016-17 का, जिसका इन्वेस्टिगेशन ये प्रोसीड्स ऑफ क्राइम के अंतर्गत चल रहा है पीएमएलए में, उससे पैसा Congress को गया है। अब अंत में वो कंपनी जिसका नाम है जीवीके ग्रुप, आप मुंबई एयरपोर्ट के विषय, उस स्कैम के बारे में जानते हैं जो 2010-2011 में जिसका खुलासा हुआ, लगभग 700 करोड़ रुपए का ये स्कैम था, GVK airport foundation. GVK airport foundation से 47 मोटराइज्ड व्हीकल्स, 47 मोटराइज्ड व्हीकल्स मतलब 47 गाड़ियां 2010-2011 से 2016-2017 तक राजीव गांधी फाउंडेशन को दिया गया। सोचिए, खाली पैसे नहीं ले रहे थे, गाड़ी घोड़ा सब, खाली डकैती नहीं चल रही थी। उन पैसों को कौन से गाड़ी में रख के लेके जाना है वो गाड़ी भी ले रहे थे। 47 गाड़ियां ली हैं जीवी की, जीवी के एयरपोर्ट फाउंडेशन से। और ये 700 करोड़ का केस है जिसको ईडी और सीबीआई इन्वेस्टिगेट कर रही है। बंधुगण, आज का प्रेस कॉन्फ्रेंस एक बहुत ही गंभीर, सीरियस, टेक्नोलॉजिकल, टेक्निकल विषय को लेकर है, क्योंकि इसमें नंबर्स भी इन्वॉल्व है, अकाउंट नंबर्स भी इन्वॉल्व है, चेक नंबर भी हमने आपको बताया, डेट्स भी आपको बताया। ये सारा कुछ पब्लिक डोमेन में है क्योंकि इन्वेस्टिगेशन चल रहा है और कभी ना कभी आपने भी कुछ हिस्सा छापा है, कभी आपने भी छापा है। उन सबको संग्रहित करके हमने आज पूरा विषय आपके सामने रखा है।
ये डाका का प्रभाव।
ये आज संजय जी ने बिल्कुल सही कहा है कि ये कोई साधारण विषय नहीं है, ये देश के ऊपर डाका है और उस डाका के पीछे कौन है वो हम सब जानते हैं, वाड्रा गांधी परिवार है। बहुत बहुत धन्यवाद बंधुओं। कोई प्रश्न हो तो आप इस विषय पे अवश्य पूछें।
एक एक करके। कोई प्रश्न नहीं है?
हाँ,
हाँ पूछिए नीरज जी।
देखिए, चीन के विषय को लेकर मुझे लगता है यह किसी पार्टी का विषय नहीं है, पूरे देश का विषय है और सरकार ने इस पर एक वक्तव्य भी जारी किया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के ओर से। वो वक्तव्य आप सबके सामने है और मैं तो आज इस प्लेटफॉर्म से इंडिया की आर्मी को और हमारे जवानों को सल्यूट करता हूं। भारतीय जनता पार्टी और भारत की जनता उन्हें सल्यूट करती है कि जिस जाबाजी के साथ उन्होंने अपना कर्तव्य निवार-, निवारण किया है और जिस प्रकार भारत के संप्रभुता को बचाया है वो अपने आप में सलाम के काबिल है। हम सब नतमस्तक होकर उनको धन्यवाद करते हैं।
संबित भाई, प्रशांत भूषण पर सुप्रीम कोर्ट ने काफी भारी जुर्माना किया है, एक रुपया जुर्माना लगाया है, आप इस पर क्या प्रतिक्रिया देना चाहेंगे?
देखिए, वो अभी तक मैंने देखा नहीं है, मगर मैं इतना कहना चाहूंगा आज कहीं ना कहीं Congress का एक बहुत बड़ा आभूषण उतर गया है।
सर, Congress ने इस मामले में ट्वीट किया रणदीप सुरजेवाला ने कि फौज तो भारत मां की रक्षा में निडर खड़ी है, पर मोदी जी की लाल आंखें कब दिखेंगी?
हम्म देखिए, आप जान के रखिए कि ये लाल आंखें वर्सेस भीगी हुई गमगीन आंखों का सवाल है। लाल आंख तो हिंदुस्तान के पास है, लाल आंख मोदी जी के पास है, लाल आंख इंडिया की आर्मी दिखाती है। तभी तो आज हिंदुस्तान का जो संप्रभुता है वो अखंड है और किसी की हिम्मत जो हिंदुस्तान के संप्रभुता के और आंखें उठाकर देख ले। बच्चा बच्चा आज हिंदुस्तान का इंडिया की आर्मी, इंडिया की सरकार और मोदी जी के प्रति विश्वास के साथ देखता है और बिल्कुल हृदय में उसका विश्वास है कि जब तक ये सरकार और जब तक हमारी सेना खड़ी है, कोई भी इंडिया के, भारत के संप्रभुता के साथ खिलवाड़ नहीं कर सकता है। वहीं मेरा प्रश्न रणदीप सिंह सुरजेवाला और राहुल गांधी जी से है। हमारे पास तो लाल आंखें हैं, आपके पास ये भीगी हुई आंखें क्यों हैं? जब भी हमारे देश पर कोई हमला होता है, जब भी हम किसी के ऊपर हमला कर, मतलब सर्जिकल स्ट्राइक करके आतंकवाद के कैंप को खत्म करते हैं, आप रोना धोना शुरू क्यों कर देते हैं? आपके आंखों में आंसू क्यों आ जाते हैं? अरे आपको तो खुशी खुशी मनाना चाहिए। ये जो आज मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने जारी किया है वो नोट तो आप सबके पास है। इसमें क्या महत्वपूर्ण शब्द हैं? जो महत्वपूर्ण शब्द हैं उसमें लिखा हुआ है कि पीएलए ने वायलेट किया है, उन्होंने वायलेट किया, उन्होंने प्रोवोक किया है, किंतु भारत की सेना ने क्या किया है? Thwarted the Chinese intentions, China के इंटेंशन को रोक दिया है, सफलतापूर्वक रोक दिया है। और हमारी जो टेरिटोरियल इंटेग्रिटी है, जिसको हिंदी में संप्रभुता कहते हैं, उसको बजाय रखा है, उसे कायम रखा है। अरे संप्रभुता कायम है, हमारे आर्मी में साहस है, हमारे प्रधानमंत्री और हमारे सरकार में बिल्कुल आत्मविश्वास है, तो ऐसे में Congress को क्या परेशानी है? वो क्यों रो रहे हैं? हम ये जानना चाहते हैं।
नीरज जी, नीरज जी, राकेश जी, राकेश जी, नीरज जी, पहले से।
सर मेरा सवाल है, क्योंकि अधीर रंजन चौधरी ने कहा है अगर राजीव गांधी फाउंडेशन में कोई गड़बड़ी है तो सरकार को पूरी छूट है, वो जांच करे और कार्रवाई भी करे। लेकिन पहले ये बताएं कि PM केयर फंड्स में चीनी कंपनियों ने जो चंदा दिया है उसके बारे में क्या कहना है सरकार?
नहीं, अधीर रंजन चौधरी जी सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आने उसको पढ़ते नहीं है क्या? सुप्रीम कोर्ट ने पूरा तो उसमें जजमेंट दिया है PM केयर्स को लेकर। ये सारे लोग गए थे, उनके भूषण गए थे ना, जो भूषण जी अभी चल रहा है जिनके बारे में केस, उनके सबसे बड़े आभूषण गए थे कोर्ट में ये पूरे विषय को लेकर। सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे विषय की सुनवाई करने के बाद जजमेंट दिया है। अधीर रंजन चौधरी जी एक रेस्पेक्टेड एलओपी हैं, तो उनको सुप्रीम कोर्ट के मत पर विश्वास रखना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने जो वर्डिक्ट दिया है उस पर विश्वास नहीं है क्या?
राकेश जी, राकेश जी,
तो सर ये जो राहुल गांधी ने आज एक ट्वीट किया है कि जो भारतीय अर्थव्यवस्था में 40 वर्षों में सबसे ज्यादा मंदी है और जो असत्याग्रही हैं उसका दोष ईश्वर पर दे रहे हैं, जो निर्मला जी का बयान।
देखिए, राहुल गांधी जी के विषय में आज मैं ज़्यादा नहीं कहना चाहूँगा क्योंकि ऑलरेडी उनका इतना खुलासा हमने कर दिया है आज। राहुल गांधी जी से एक निवेदन है कि थोड़ा सा वो वीडियो वीडियो वो ग्रुप 23 के बारे में भी जारू जारी करें कि उनके घर के अंदर जो कब्जा हो रहा है, ये ग्रुप की, की मतलब उनके घर के अंदर जो आज परिस्थिति है कि इलेक्शन हो, सिलेक्शन हो, अध्यक्ष नहीं बन पा रहा है, उस पर थोड़ा सा चिंता करें। बाकी, बाकी देश सही हाथों में है, वो अपनी पार्टी की चिंता करें।
रविंद्र जी,
संबित जी, हमारे देश में ही सीएए का विरोध करते हैं लोग, सड़कों पर आते हैं, कई तरह का आपने देखा यहाँ पर।
दंगे भी हो जाते हैं, लेकिन स्वीडन नॉर्वे में कुछ भी होता है तो उस पर कुछ नहीं बोलते हैं, और उसी तरह दिल्ली में एक लिंचिंग हो जाता है उस पर भी चुप रहते हैं। ऐसे।
नहीं, देखिए, ये जो सेलेक्टिव सेक्युलरिस्ट्स हैं तो उनका एक एजेंडा चलता है, पूरा विश्व आज इस एजेंडे से परिचित है। मुझे लगता है जो विषय पूरा हिंदुस्तान जानता है उस विषय पे हमें कमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। हिंदुस्तान आज सब कुछ सही रूप से देख पा रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद।